Question number six, जिसमें हमारे पास ये function log of one plus x given है और इसे हमें एक्सपेंड करना है बाय Maclaurin's expansion. तो हमारे पास Maclaurin's expansion ये है कि हम किसी फंक्शन को लिख सकते हैं ऐसे f of zero plus x into f prime of zero plus x square divided by two factorial into f double prime of zero, फिर plus x cube divided by three factorial f third prime of zero, फिर plus dash dash and so on. तो ये चीज़ हमारे पास Maclaurin's expansion है और इसमें हमें इस f of zero, f prime of zero, f double prime of zero और इन सभी को फाइंड आउट करके इसमें पुट करना है। तो सबसे पहले हम लेट करेंगे कि कि एफ ऑफ एक्स जो फंक्शन है वो बराबर है वन प्लस एक्स के, और अगर हम log of one plus x के, और अगर हम इसमें x की जगह पुट कर ले ज़ीरो तो ये तो ये हमारे पास एफ ऑफ ज़ीरो बराबर होगा log of one plus zero जो कि बराबर होगा log ऑफ वन के, और log ऑफ वन बराबर है ज़ीरो के। तो एफ ऑफ ज़ीरो का आंसर है ज़ीरो, जो कि हमारे पास एक वेल डिफाइंड वैल्यू है। और इसके बाद हम एफ प्राइम को फाइंड आउट करेंगे। एफ प्राइम ऑफ एक्स हमारे पास क्या होगा कि हम इसी एफ ऑफ एक्स का डिफ्रेंशिएशन ले लें तो हमारे पास d by d x of log of one plus x आ जाएगा। और इधर हमारे पास जो फार्मूला यूज़ होगा वो ये है कि अगर d by d x of log of x हो तो इसका आंसर हमारे पास वन डिवाइडेड बाई एक्स आ जाएगा। तो हम इसको लिख सकते हैं equals to one divided by one plus x, और इधर चूँकि log of one plus x है तो one divide by one plus x आ जाएगा। और उसके बाद d by d x of internal function भी होगा क्योंकि इधर internal function one plus x है, और ये बराबर होगा one divided by one plus x into d by d x of one का आंसर आ जाएगा zero plus d by d by d x of x का आंसर आ जाएगा वन, तो ज़ीरो प्लस वन फिर से आ जाएगा हमारे पास one divided by one plus x. ये चीज़ हमारे पास एफ प्राइम ऑफ एक्स की वैल्यू है। और अगर हम इसी में x की जगह ज़ीरो पुट कर ले तो एफ प्राइम ऑफ ज़ीरो बराबर होगा one divided by one plus zero जो कि बराबर होगा one divided by one equals to one के। तो एफ प्राइम ऑफ ज़ीरो की वैल्यू है वन। और अभी हम f double prime of x find out करेंगे। F double prime of x हमारे पास ये है कि हम इस एफ प्राइम ऑफ एक्स का डेरिवेटिव ले ले तो हमारे पास d by d x of one divided by one plus x, और इधर वन प्लस एक्स का पावर वन है तो तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं d by d x of one plus x whole to the power minus one. अगर हम इसको ऊपर शिफ्ट कर ले तो इसका पावर माइनस वन में चेंज होगा। और इधर हम ये फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं कि अगर d by d x of कोई function f of x to the power n हो तो इसका आंसर सबसे पहले आ जाएगा पावर, फिर वही फंक्शन आ जाएगा एफ ऑफ एक्स, लेकिन इसका पावर एक कम होगा। उसके बाद d by d x of internal function, internal function हमारे पास यही एफ ऑफ एक्स है बिना पावर के, तो ये फार्मूला इस पर अप्लाई होगा। और इधर एन की जगह माइनस वन है तो हम लिखेंगे सबसे पहले पावर को, तो माइनस वन, फिर उसके बाद उसी फंक्शन को, तो हमारे पास फंक्शन वन प्लस एक्स है, इसका पावर माइनस वन था, इसमें से एक और मज़ीद माइनस होगा। उसके बाद हमारे पास आ जाएगा d by d x of internal function f of x, तो एफ ऑफ एक्स हमारे पास वन प्लस एक्स है और इसका आंसर हमारे पास आ जाएगा वन, क्योंकि d by d x of one का आंसर आ जाएगा ज़ीरो, तो zero plus d by d x of x का आंसर आ जाएगा वन, तो ज़ीरो प्लस वन होगा वन। अगर हम इस वन को इस वन के साथ मल्टीप्लाई कर ले तो इस पर कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, तो ये f double prime of x की वैल्यू बराबर है यहाँ पर minus one into one plus x whole to the power minus one minus one का आंसर आ जाएगा माइनस टू। तो ये चीज़ हमारे पास f double prime of x की वैल्यू है। और अभी हम इसमें एक्स की जगह ज़ीरो पुट करेंगे तो f double prime of zero equals to minus one into one plus zero whole to the power minus two equals to, यहाँ पर वन प्लस ज़ीरो आ जाएगा one, one to the power minus two का आंसर फिर से आ जाएगा वन, वन को अगर हम इस माइनस वन से मल्टीप्लाई करें तो इसका आंसर आ जाएगा माइनस वन। उसके बाद हम f third prime of x find out करेंगे जो कि बराबर होगा d by d x of f second prime का आंसर, जिसका आंसर ये है। तो हम इस माइनस वन को लेफ्ट हैंड साइड पर इधर लिखेंगे, तो हम इस माइनस वन को डी बाई डी एक्स के लेफ्ट साइड पर लिखेंगे, फिर d by d x इस one plus x whole to the power minus two के साथ आ जाएगा और इस पर हम फिर से इसी फार्मूले को अप्लाई करेंगे। तो हमारे पास सबसे पहले था माइनस वन और अभी इसके पावर को लिखा जाएगा माइनस टू, फिर ये one plus x whole to the power minus two, फिर माइनस वन आ जाएगा, इसके पावर में से एक और मज़ीद सब्ट्रैक्ट होगा, फिर उसके बाद d by d x of internal function और इसका internal function one plus x ही है जिसका आंसर फिर से वन आ जाएगा, क्योंकि d by d x of one का आंसर आ जाएगा zero, d by d x of x का आंसर आ जाएगा वन, तो ज़ीरो प्लस वन वन और वन इन पर कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं। तो हमारे पास यहाँ पर माइनस इंटू माइनस होगा plus two into one plus x whole to the power minus three. तो ये चीज़ हमारे पास f third prime of x की वैल्यू है और अभी हम इसी में ज़ीरो पुट करेंगे तो f third prime of zero बराबर होगा two into one plus zero whole to the power minus three और वन प्लस ज़ीरो आ जाएगा one, one to the power minus three फिर से आ जाएगा वन, वन को अगर टू से मल्टीप्लाई करें तो ये टू ही आ जाएगा। तो ये चीज़ हमारे पास f third prime of x की वैल्यू है। और अभी हम f fourth prime find out करेंगे ऑफ एक्स, जो कि बराबर होगा इसी थर्ड प्राइम का हम मज़ीद डेरिवेटिव लेंगे तो टू को पहले लिखेंगे, फिर d by d x of one plus x whole to the power minus three और इस पार्ट पर हम फिर से इसी फार्मूले को अप्लाई करेंगे तो ये टू वैसे ही, फिर इसका पावर लिखा जाएगा, इसका पावर है माइनस थ्री, फिर उसके बाद वही वन प्लस एक्स, लेकिन इसका पावर था माइनस थ्री तो इसमें से एक और मज़ीद सब्ट्रैक्ट होगा, फिर उसके बाद d by d x of internal function, इसका internal function one plus x ही है तो ये बराबर होगा टू थ्री ज़ा माइनस सिक्स, फिर one plus x whole to the power minus three minus one का आंसर माइनस फोर, और ये चीज़ हमारे पास f fourth derivative of x का आंसर है। और अभी हम इसमें x की जगह ज़ीरो पुट करेंगे तो f fourth derivative of zero बराबर होगा minus six into one plus zero whole to the power minus four, one plus zero आ जाएगा one, one to the power minus four फिर से वन आ जाएगा, वन को अगर सिक्स से मल्टीप्लाई करें तो ये माइनस सिक्स वैसे ही। तो अभी हम इन वैल्यूज़ को इस Maclaurin's expansion में पुट करेंगे तो अगर हम इसको इक्वेशन नंबर ए का नाम दें तो हम ये कह सकते हैं कि thus इक्वेशन ए बिकम्स, हमारे पास इक्वेशन ए चेंज होगा। कैसे चेंज होगा? सबसे पहले हमारे पास एफ ऑफ एक्स है, एफ ऑफ एक्स को हमने लेट किया था log of one plus x, तो हम एफ ऑफ एक्स की जगह log of one plus x लिखेंगे। तो हमारे पास log of one plus x और ये बराबर होगा एफ ऑफ ज़ीरो के, एफ ऑफ ज़ीरो बराबर है ज़ीरो के, तो हम ज़ीरो लिखेंगे, फिर प्लस एक्स है, एक्स की जगह एक्स, फिर एफ प्राइम ऑफ ज़ीरो, हमारे पास ये एफ प्राइम ऑफ ज़ीरो की वैल्यू है वन, तो एक्स मल्टीप्लाई होगा वन के साथ, फिर plus x square divided by two factorial है और उसके साथ में f double prime of zero, तो f double prime of zero की वैल्यू है माइनस वन और plus x cube divided by three factorial, फिर इसके साथ हमारे पास f third prime of zero, तो f third prime of zero की वैल्यू है टू, तो इंटू टू आ जाएगा, फिर प्लस ये x four divided by four factorial आ जाएगा, फिर इसके साथ f fourth prime of zero की वैल्यू जो कि f fourth prime of zero की वैल्यू माइनस सिक्स है और इसी तरह प्लस एंड सो ऑन। तो अभी हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, हम ज़ीरो को लिखेंगे नहीं, तो x इंटू वन होगा x, यहाँ पर प्लस इंटू माइनस होगा माइनस, ये x square divided by two के फैक्टोरियल को हम टू लिख सकते हैं, फिर प्लस यहाँ पर x cube into two divided by three factorial बराबर होगा थ्री टाइम्स टू टाइम्स वन के। तो इधर से हम टू और टू को कैंसिल आउट कर सकते हैं, फिर हमारे पास आ जाएगा यहाँ पर प्लस इंटू माइनस होगा माइनस, फिर x to the power four divided by four factorial, four factorial की जगह हम लिख सकते हैं four into three into two into one multiply by इधर हमारे पास सिक्स बच गया था और इसके माइनस को हमने इसके प्लस के साथ मल्टीप्लाई करके इधर लिखा था, फिर प्लस डैश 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 और इधर हमारे पास टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स और ये थ्री फिर से इस थ्री के साथ हो जाएगा कैंसिल, तो इधर से जो चीज़ हमारे पास बाकी बच जाएगा वही हमारे पास आंसर होगा। तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में log of one plus x था जो कि बराबर था x, फिर माइनस ये x square divided by two, फिर प्लस ये एक्स स्क्वायर और इसके नीचे हमारे पास थ्री बच गया था, फिर है minus x to the power four divided by इसके साथ फोर बच गया था, फिर plus dash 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 and so on. तो ये चीज़ हमारे पास आंसर होगा इस फंक्शन के एक्सपेंशन का थ्रू Maclaurin's expansion. तो इस क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमारे पास ये log of one plus x given था और इसे हमें एक्सपेंड करना था बाय Maclaurin's expansion. तो Maclaurin's expansion हमारे पास ये है, हमने इसी फंक्शन को एफ ऑफ एक्स के बराबर लेट किया, इसमें एक्स को ज़ीरो पुट किया तो एफ ऑफ ज़ीरो ज़ीरो आ तो एफ ऑफ ज़ीरो ज़ीरो आ गया है जो कि एक डिफाइंड आंसर है। फिर उसके बाद हम इस इस फिर, फिर, फिर उसके बाद हम इसी फंक्शन का मज़ीद डेरिवेटिव फाइंड आउट करेंगे, first order, second order, third order और फोर्थ ऑर्डर, और इन सभी में x की जगह ज़ीरो पुट करेंगे और उनके वैल्यूज़ को फाइंड आउट करेंगे ताकि उनको हम इस फार्मूले में पुट कर सकें। और पुट कर, और पुट करने के बाद हमारे पास ये चीज़ आ जाएगा। सिंप्लीफिकेशन के बाद हमारे पास लास्ट में आंसर आ जाएगा ये, जो कि हमारे पास इस फंक्शन का जो कि इस फंक्शन का एक्सपेंशन है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।